हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, राधे राधे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel suman family blog में। और ये कद्दूकस है ना, इसमें कई तरीके की डिज़ाइंस है, तो मैंने सोचा कि चलो इससे काट लेते हैं, पर वो तो एकदम पतले पतले चिप्स जैसे कट रहे थे, तो मैंने कहा चलो चक्कू <laughs> चाकू से काट लेती हूँ। उसमें काफ़ी पतले एकदम चिप्स जैसे कट रहे थे, तो हमने कहा वो सेकने के लिए ठीक रहेंगे। तो मैं बच्चों का बना रही हूँ सुबह नाश्ता। और ये बेसन है, बेसन में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है। बच्चों के हिसाब का नाश्ता बना रही हूँ तो उसमें ज़्यादा मैं मसाले नहीं डालती हूँ। हींग डाल दिया है, जीरा डाल दिया, थोड़ा सा नमक डाल दिया, बिल्कुल ज़रा सी मिर्च डाली है। और बस इस तरीके की पकौड़ियाँ बनाऊँगी। ये बच्चों के लिए ठीक रहती हैं और बच्चे मन से बहुत खाते हैं। मेरे बच्चों ने तो अब मेरे आज भी बच्चे कह रहे थे, मम्मा मैं पकौड़ी रख देना और सॉस रख देना, पर हमने मना कर दिया। हमने कहा नहीं, रोज़ रोज़ फिर मैम भी मारती हैं उनकी। तो बस ऐसे करके पकौड़ियाँ मैंने देखो सारी सेक ली हैं इनके टिफ़िन में रखने के लिए, और एक्स्ट्रा नहीं सेकूँगी ज़्यादा, बस थोड़ी सी सेकनी है। तो टिफ़िन लगाने के बाद फिर मैं उनसे पूछ लेती हूँ कि कितना रखूँ, क्योंकि मैं दो पूड़ियाँ रख देती हूँ, चिड़चिड़ाने लगते हैं, मम्मी एक पूड़ी रखो, मम्मी एक पूड़ी रखो, दो नहीं खा पाते हैं। और हाँ, जितना खाना लेके जाओ मैम सारा फिनिश करवाती हैं। इतनी पकौड़ी <laughs> बन चुकी हैं। अब इतनी सारी नहीं टिफ़िन में रखूँगी, उनसे पूछ लूँगी कितनी टिफ़िन में रखने के बाद में, क्योंकि मैम मारती है ना वहाँ, थोड़ा सख्त माहौल है। अच्छा है स्कूल में बच्चे नहीं मानते, जो भी सब्जी है जो भी अपना टिफ़िन लेके जाओ पूरा फिनिश करो, बच्चे पूरा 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 टिफ़िन वापस लेके आते हैं, इसलिए वो टिफ़िन में पूछती भी हैं मैम। तो मैं यहाँ सॉस लगा दे रही हूँ, उनकी छोटी छोटी डिब्बी हैं टिफ़िन में, कभी रसे वाली सब्जी होती है तो इसमें लगा देती हूँ, इसमें फैलती नहीं है, दही वगैरह है वो दे दो, ये अच्छे से बंद हो जाती हैं। तो ये देव की है और अपनी की, दोनों लोगों का टिफ़िन लगा देती हूँ। तो मैम टिफ़िन में पूछती हैं कि आप क्या लेके आए हो, और लंच ख़त्म होने के बाद में तो उसके बाद में मैम पूछ सबका टिफ़िन चेक करती हैं किस बच्चे ने कितना खाया। और ये अपनी का टिफ़िन, ये देव का, दोनों लोगों का लगा दे रही हूँ। और अच्छा है वहाँ पे। अपनी क्या थोड़ी राइटिंग है ना बहुत ये गंदा गंदा से लिखती हैं, तो कल कल उसको ना सर ने डांटा होगा, मारा भी उसको, कह रही थी। उसके पता, उसके मारा नहीं था, उसको उठक बैठक नहीं कान पकड़ के करवाते, वो बहुत सारी उस पर लगवाई। तो उसके पैर ना एकदम से दो दिन से उसकी मालिश कर रही हूँ। और ये बनाना रख दे रही हूँ एक एक। तो उठक बैठक पता दो दिन से तेल रखा हुआ था, उससे दर्द वाला तो उससे मालिश कर रही हूँ। सुबह शाम दोनों टाइम चल नहीं पा रही है। कोचिंग वाले सर उनके हंस रहे थे, कह रहे थे ये सही है। और यहाँ पे फिर मेरी बन रही है चाय। और इतना इनका नाश्ता है, पकौड़ी, सॉस और एक एक बनाना। और फिर बच्चों को भेजने के बाद में फिर मैं थोड़ा लेट गई थी, मैं हमेशा ही लेट जाती हूँ थोड़ा सा, क्योंकि चार बजे से उठती हूँ और साढ़े छः बजे इन लोगों को भेजने के बाद फिर एक घंटा लेट जाती हूँ, साढ़े सात पे फिर करीब उठती हूँ। और ये पालक की पकौड़ियाँ मुझे बहुत पसंद है इस तरीके से बनाना, और इन लोगों को नहीं ज़्यादा पसंद है तो इन ले, इनके लिए मैं वैसी बनाऊँ, खा लेते एक दो इन्होंने भी खाई थी, दो दो तीन भैया ने भी खाई थी। और थोड़ा सा मैंने पालक काट के भी रखा है। तो ये पकौड़ी है मेरी मछली वाली पकौड़ी है। <laughs> तो छोटे छोटे पत्ते नहीं, मैंने बड़े बड़े पत्तों की बनाई है। और फिर थोड़ा पालक कटा हुआ रखा था तो मैंने उसकी भी सेक ले रही हूँ, जिसका जो मन करेगा वो खा लेगा। और बस हमारा नाश्ता लग चुका है। इन लोगों का, दोनों लोगों का लगा दिया मैंने, अपनी अलग प्लेट लगाई, दोनों भाइयों की है। और बस उसके बाद में थोड़ा सा पालक बच गया था तो मैंने कहा सब्ज़ी बना लेती हूँ, फिर ज़्यादा पालक बस थोड़ा सा ही बचा भी था, ज़्यादा नहीं। तो ये दूसरे दिन की क्लिप है, मैं बच्चों के लिए नाश्ता ही बना रही थी, क्योंकि फिर उस दिन मैंने तहड़ी बनाई थी, कुछ ज़्यादा नहीं, दही मंगा लिया था बस। और आज मैंने इनको रोटियां सेक के दी हैं, बस छोटी छोटी डेढ़ मतलब रोटी, बस एक ही बोल रहे थे, मैंने फिर मेरा मन नहीं करा, फिर मैंने आधी आधी और रख दी थी घी लगा के, और अच्छे से इसको पेपर में लपेट दिया था दोनों के। और दूध दे देती हूँ, इनका टाइम हो गया है, ये लोग उठ भी चुके हैं। बच्चे मलाई नहीं खाते मेरे, बिल्कुल भी बच्चे मलाई नहीं खाते हैं। और बस सब्ज़ी बहुत ज़्यादा गर्म थी तो मैंने बड़ी कटोरी में रख दी है, कूलर के सामने ठंडी हो जाए। ठंडी हो गई तो दोनों लोगों का टिफ़िन लगा दे रही हूँ। आज तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है, इतनी हालत ख़राब हो रही है कुछ कहने की नहीं। किचन में जाने का तो मन ही नहीं करता है। और ये देखो दोनों लगे हुए हैं। तो इसी के साथ मैं वीडियो का एंड कर रही हूँ। वीडियो आप लोग पसंद आए प्लीज़ आप लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो नोटिफिकेशन आपको डेली मिली मिलती है। राधे राधे। और अपनी ने अपना बनाना चाचा को दे दिया है, चाचा आप खा लो, मुझे फाइव रुपीज़ दे दो। राधे।